आज हम दही प्याज की सबजी बनाएंगे इसके लिए हमने ले लिये हैं तीन टमाटर और इन्ने हम अच्छे से पानी से वाश करके हमने इने रफली कट कर लिया है और मिक्सी में इसे डाल के हमें इसका फाइन पेट पनाना है उसके बाद हमने चार मीडियम साइज के प्याज लिये हैं, इन्हें भी कट छील लेंगे, छील के इन्हें पानी से अच्छे से धो के इन्हें इस तरह से लंबे-लंबे स्लाइसिस में काट लेंगे उसके बाद हमने गैस पेक पैंट रखा है, उसके अंदर थोड़ा सा ओयल डाला है, वन टी स्पून जीरा, थोड़ी सी हींग, जिंजर गार्लिक पेस्ट और जो हमने अभी टमाटर पीसा था, मिक्सी में, उसे हम इसमें डाल देंगे और इसको इसी अच्छे से मिला देंगे, और उसके बाद मैंने इसमें दो रेट चिली डाली है, साबत उसको भी हम इसके अंदर इस तरह से mix कर देंगे उसके बाद मैंने इसमें डाला है कश्मीगी लाल मिर्च पाउडर और सॉल्ट और टर्मिरिक पाउडर धनिया पाउडर और चाट मसाला अब हमें इन सभी मसालों को आपस में अच्छे से mix कर देंगे ताकि सारे मसाले अच्छे से पूरे में mix हो जाएं और फिर हमें इसको ढखके दो मिनिट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाना है ताकि हमारे सारे मसाले अच्छे से पक जाएं उसके बाद इसमें मैंने फ्र प्याज काती थी वहमिसी के प्याज को सेथे कि अधिसे से मिक्सकी कर देंगे । हमें कोई पानी एड़ीन करना है सिर्फ प्याज को इसमें मिक्स करके और इसे मीडियम फ्लेम पे वाध में दस से पंदने के लिए पकने देंगे 10-15 मिनिट के बाद हमारी सबजी बनके रैडी है यह देखिए और उसके बाद अब इसके अंदर डाल देंगे बारीक कटा हुआ हराधनिया और इसको भी डालने के बाद हमें इसे फिर से मिक्स कर देना है और इस तरह से हमारी दही प्याज की सबजी बनके रैडी है अब हम इसे एक प्लेट में या एक बॉल में निकाल के सब कर लेंगे और इसे खाईए यह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है तो आपको यह रैस्पी कैसी लगी प्लीज मुझे कॉमें शेक्षन में जरूर बताएं और एक बार सब्सक्राइब करें तब तक के लिए बाई एंड थैंक यू